यहां पर आखों की जाच होती है और वहां पर कलर ब्लाइडनेस की भी जाच की जाती है तो ऐसा ना हो कि मेडिकल के समय ही आपको पता चले अगर आप किसी भी जौब की त्यारी कर रहे हैं तो यह जरूरी है कि आज आप अपनी आखों को जरूर चेक करें जिससे कि आप future planning अराम से कर सके कि आपको color blindness है या नहीं अगर है तो किस तरीके से किस लाइन में आपको जाना है और अगर नहीं है तो फिर आपको किस तरीके की तैयारी करना है यह दोनों ही चीज़े बहुत important है मैंने इस related पहले बहुत सारे videos बनाए भी है जिससे कि आपको एक सही decision लेने में काफी help मिलेगी अगर आपने भी तक अपनी आखों को check नहीं किया है तो आप हमारे जो पुराना एक video है उससे भी अपनी आखों को check कर सकते हैं उसका link मैं नीचे description box में दे दूँँगा आप वहाँ से click करके अपनी आखों को check कर सकते हैं अगर आपको ये सवाल है कि मैं colorblind हूँ तो मुझे क्या करना चाहिए तो ऐसे में भी हमने बहुत सारे videos बनाए है उसके लिए आपको हमारे channel के home page पर जाना है और home page पर जाने के बाद आपको वहाँ पर playlist दिखाई देगी आपको उसको click करके color blindness वाले option को choose करना है जैसे ही आप choose करेंगे आपको वहाँ पर सारे videos मिल जाएंगे जिसमें की total detail है color blindness से जुड़ी हुई कि आपको क्या करना चाहिए आप किस line को choose करेंगे legal उसमें advice क्या है और भी बहुत सारी चीजें हैं जो कि आपके सवाल उससे जुड़े हुई रहते हैं तो अगर आपका कोई भी सवाल किसी भी तरीके का है तो आप playlist को देखें और अगर आपको अपनी आखें चेक करनी है तो आप इस description box में जाकर अपनी आखो को भी slide से चेक कर सकते है तो next video में हम फिर मिलेंगे तिल दन कीप smiling, see you in next video